फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे कच्छे आम का मुरब्बा इजी ट्रिक्स और टिक्स के साथ जिससे आपके लिए आम का मुरब्बा बना आसान हो जाएगा आम को राद पर पानी में पिकोके रखे ताकि उसकी गर्मी निकल जाए जाएगे बाद में उसके चिलके निकल लूँगी यह मैंने आधा किलो आम लिया है अब आमको मैंने दो पार्ट में डिवाईट कर लिया है तो मैं इसे गिए कीदना थीक होता ही इसका पलफ एक्तिम थीक होना चाहिए नहीं कि पतला अब ये पार्ट में से मैं दो पार्ट करके उसमें से क्यूब शेट के छोटे-छोटे टुकड़े बनाऊंगी उसका दर्ग थोड़ा सा ठीक होना चाहिए जिससे की वह पीस सॉफ्ट और एकदम जूसी बने जब हम उसे शुगर में पकाए तो मैं सब आमको अच्छी तरह से काट लूँगी देखिए ये आम कटके तयार हो अब इसको हम उबा लेंगे मैंने एक पेंड में पाने कर लिया है अब उसमें में ये रो बोल करते वक्त आमको हिलाता है रहना आए अब मैं स्पेक्टूला रखके लीट को रख दूंगी और पार्शली कुप करेंगे हम इसको पांच से छे मिनिट तक हम उसको बोल कर लेंगे पांच चे छे मिनिट के बाद हम चेक करेंगे कि हमारा मेंगोस बोल हो चुके हैं तो अब में इस मैंगोस मेंसे एक्स्ट्रा वोटर को ड्रेइन कर दोंगी तो हम सारा पानी ड्रेंड कर देंगे तो हम एक स्टील की कड़ाई लेंगे, एलियूमिनिम की कड़ाई नहीं यूज करनी है, मैंने ये मैंगोज बोईल कुए कड़ाई में एड़ कर देया, अब मैंने ये शुगर लिये, 3 cups मतलब की 600 ग्राम शुगर है, इस cup के हिसाब से मैंने लिये है, अब मैं इसको बोईल कु मैंगोज में एड़ कर दूंगी, और मैंगोज और शुगर को हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि उसकी शीरफ अच्छी तरह से बन जाए, तो हमें आम और मैंगोज को अच्छी तरह से मिक्स करके, हमें एक साइट पर एक गंटे के लिए रखना है, ताकि सारी मैंगो के वाटर में डिजल हो चुकी और अच्छा सा सिरप बंद चुका है तब हम उसे धीमियाज पर धीरे धीरे हिलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे अब उसमें मैं दो डाल चिनी के टुकडे डालूंगी तीन चार इलाइची के टुकडे ललूंगी और अब हम उसको धिम्याज पर पकाएंगे एक घंटे तक चिनी में मिला के रखने से मेंगोज शुगर को अबजव कर लेता है और स्वीट हो जाता है तो उसको पकाने भी दिक्कत नहीं होती अब मैं एक पिंच केसर लूंगी और उसमें गरम चासनी डाल दूंगी जिससे की केसर रिजल्ट मिक्स हो जाए अची तरह से अब मैं उसको एक साइट पर रख दूंगी अब हम उसे धीमे आज पे आट से नो मिनिट तक पकाते रहना है जब तक कि हमारी चासनी उसमें ना आ जाए धीरे धीरे पकाने से क्या होता है कि उसमें सुगर क्रिश्टल नहीं बनेंगे और अच्छी तरह से आम पक जाएंगे अब हम उसमें फिगोया हुआ कैसर एड कर देंगे ताकि उसे कलर और कुश्कू अच्छे आएगा कि कैसर एड करना टोटली ओप्शनल है अब देखिए धीरे धीरे बबल्स हो रहे है मतलब की चासनी हमारी बन रही है हमें ज्यादा नहीं पकाना है पर क्या मैंगो सीरप और मैंगो का ज्यूस एड होने से हमारी शुगर प्रिस्टल नहीं होगी पर एकदम ज्यूसी ही बने जब बबल्स बने तब हमें उसके बाद मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मीट तक हम अब इसे पकाएंगे अब हम चास्मी को ठंडा करके देखेंगे तो हमारी एक तार की चास्मी बन चुकी है ताकि हमारा मुरब्बा भी लेडी हो चुका है अब इसको हम मुरब्बा को ठंडा होने देंगे तो मैं यह गेस्ती फ्लेम ओफ करके उसको ठंडा करने दूएंगे अब मैं इसमें इलाची और दालचीनी का पाउडरेट कर दूँगों इसे अच्छी खुशबू मिलेगी और मिक्स कर दूँगों ठंडा होने के बाद मुरब्बा एकदम ठीक हो जाएगा आप इसको सौव नहीं करता हो सकते अभी पर आप चे चार पाच घंटे के बाद उसको सौव कर दा रहेंगे फ्रेश अपको मुरब्बा खटा लगे आप इसको फ्रेश ग्लास जार में स्टोर करें